Hello friends, welcome back to JEE tutorial. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि √5 को संख्या रेखा पे हम लोग किस तरह दर्शाते हैं। ओके, तो आइए थोड़ा सा हम उसको जानने से पहले हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा बेसिक जान लेते हैं पाइथागोरस प्रमेय के बारे में। जैसा कि आपको पता है, पाइथागोरस प्रमेय जो है वो हमारा समकोण त्रिभुज पे आधारित होता है। ओके, ये मेरा रहा समकोण त्रिभुज। ओके, और ये जो इसका होता है ये कर्ण होता है। ओके, ये इसका आधार होता है यानी बेस, और ये इसका लंब होता है। ओके, तो मान लेते हैं हम इसका, हम यहाँ पे नेमिंग कर देते हैं ए बी सी। ओके, तो यहाँ जो कर्ण बराबर होता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर जो होता है वो होता है आधार का स्क्वायर, आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर के बराबर होता है। ठीक है, ये हो गया। अच्छा, अगर सिर्फ हम कर्ण लेते हैं, अगर सिर्फ कर्ण लेते हैं तो इधर अंडर रूट चढ़ जाता है, यानी अंडर रूट आधार का स्क्वायर, आधार का स्क्वायर और प्लस लंब का स्क्वायर, यही होता है हमारा पाइथागोरस प्रमेय। ओके, या फिर या तो आप इस तरह समझे, इस तरह भी लिख सकते हैं और इसको इस तरह भी लिख सकते हैं। कर्ण का स्क्वायर रहेगा तो इधर रूट नहीं चढ़ेगा और सिर्फ कर्ण रहेगा तो इसमें रूट चढ़ जाएगा। ओके, तो ये होता है आपका पाइथागोरस प्रमेय। तो हमारा क्वेश्चन में दिया हुआ है √5। अच्छा, कोई भी कोई भी उपरिमेय संख्या जिससे आपको आपको जो कहता है कि आप इसे संख्या रेखा दर्शाएं, वो आपका कर्ण दिया हुआ रहता है। क्या दिया हुआ रहता है? आपका कर्ण दिया हुआ रहता है। तो यहाँ पे जो √5 है तो हमको क्या दिया हुआ है? √5 कर्ण के रूप में दिया हुआ है। रूट थ्री रहता तो, तो भी वो कर्ण ही रहता, रूट टू रहता तो वो भी कर्ण ही रहता। ओके, तो कोई भी परिमेय संख्या आपको संख्या रेखा पर दर्शाने के लिए बोले तो आप समझ जाइए कि वो कर्ण दिया हुआ है। अब हमको आधार और लंब कितना लेंगे कि ये हमारा जो है बैलेंस हो जाएगा। ओके, तो यहाँ देखिए हम आधार में अगर जो हम टू लेते हैं, आधार में कितना लेते हैं? टू, तो टू का स्क्वायर प्लस इसमें अगर जो लंब हम वन लेते हैं, वन का स्क्वायर, तो अब देखिए ये आपका फोर प्लस वन यानी ये √5 हो जाता है, यानी ये बैलेंस हो गया। यानी हमको आधार जो है टू लेना पड़ेगा और लंब एक लेना पड़ेगा, यानी एक बार दो इकाई लेना पड़ेगा, एक बार एक इकाई लेना पड़ेगा। तो आइए सबसे पहले हम लोग इसके लिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे भाई, हम पहले हम लोग एक संख्या रेखा लेंगे। तो ये हम बना लेते हैं यहाँ पे एक संख्या रेखा। ओके, चलिए अब हम क्या करते हैं, कहीं पर भी उससे पहले हम लोग क्या करेंगे, अपने हिसाब से एक बार तय कर लेंगे यूनिट, एक यूनिट आपको कितना रखना है। तो सो फॉर एग्जांपल मैं इतना रखता हूँ। ओके, आप चाहे तो इतना भी रख सकते हैं, इतना भी रख सकते हैं, इतना भी रख सकते हैं, बट कॉपी ज़्यादा आपका ना ले उस प्रकार आप यहाँ पे रखें, तो कॉपी ज़्यादा ना कवर करें। ओके, तो उस हिसाब से रखें। यू सो मैंने इतना मैंने फिक्स कर लिया कि एक इकाई बराबर इतना हमको चाप रखना है, कंपास को अपना रखना है। ओके, अब मैं क्या करूँगा, कहीं पर भी एक सेंटर ले लूँगा। चलिए यहाँ पर ले लिया मैं सेंटर, सेंटर मैंने ले लिया। ओके, अब मैं क्या करूँगा, इधर मैं कट कर दूंगा, एक दो तीन। ओके, और ये भी मेरा कहीं ना कहीं कट होगा।
सेम उसी प्रकार जो मेरा सेंटर था, इधर से भी हमें एक से दो चाप आपको चला देना है। हालांकि इधर का जरूरत हमें नहीं है क्योंकि हमें निगेटिव का काम नहीं है, बट हम दिखा देंगे तो एग्जामिनर को लगेगा कि ये संख्या रेखा के बारे में अच्छी तरह जानता है। ओके, तो हम यहाँ पर कर देते हैं, ये मेरा हो गया जीरो, जीरो से स्टार्ट होता है यहाँ पे, जो कि ये मेरा ओरिजिन है। ओके, और इधर होता है plus one, plus two, plus three, और इधर होता है माइनस वन और माइनस टू। एक इकाई बराबर इतना हो गया। फिर यहाँ से यहाँ तक दो इकाई हो गया, तो हमको आधार कितना लेना था, दो इकाई तक। तो मैं क्या करूँगा, दो इकाई तक, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक एक इकाई हुआ, फिर यहाँ से यहाँ तक दो इकाई हुआ, तो हमें आधार कितना लेना था, मैंने अभी रफ में किया था, ये देखिए आधार मैंने कितना लिया था, दो, तो मैं आधार को दो तक मैं क्या करूँगा, गाढ़ा कर दूंगा। ओके, तो ये यहाँ से यहाँ तक आप, आपको डार्क कर देना है। चलिए ये डार्क हो चुका है। अब मैं क्या करूँगा भाई, यहाँ से टू से टू से मैं नाइन्टी डिग्री मैं ऊपर की तरफ लाइन लूँगा, जो कि एक इकाई रहेगा। तो यहाँ पे यहाँ से 90 डिग्री आपको लेना है। तो आप, आपको देखिए मैं चांद को मैं यहाँ पे रख रहा हूँ और यहाँ से 90 डिग्री मैं मार्क करूँगा। ओके, चलिए ये आपका 90 डिग्री रहा। ये देखिए यहाँ पे मैं मार्क करूँगा, ये रहा 90 डिग्री इसका। ओके, अब मैं क्या करूँगा भाई, यहाँ से एक लाइन ऊपर की तरफ ले लूँगा, दो से दो इकाई नीचे लेना था, तो यहाँ से यहाँ तक दो इकाई मैंने ले लिया। ऑलराइट, अब क्या करना है भाई, आपको ऊपर में एक इकाई लेना था ना, देखिए लंब कितना इकाई था, एक इकाई, तो आपको क्या करना है, चाप जो आप लिए थे यहाँ पे कंपास की सहायता से, आपको चेंज नहीं करना है, एक इकाई आप मेजर कर लीजिए। देखिए मेरा, मेरा देखिए वही एक इकाई है, ये हिला नहीं है। ओके, तो आप एक बार मेजर कर लीजिएगा क्या ये वही एक इकाई है या नहीं। तो ये, ये देखिए मेरा वही एक इकाई है। तो अब मैं क्या करूँगा, टू पे रख करके यहाँ पे एक आर्क चला दूंगा, तो ऊपर एक इकाई नीचे दो इकाई, तो दो और एक यानी दो का स्क्वायर और एक का स्क्वायर √5 बन जाएगा। ओके, अब मैं क्या करूँगा, इसको, इसको यहाँ से मिला दूंगा। ओके, तो यहाँ से मैं इंच लूँगा और इसको यहाँ से मैं मिला दूंगा। चलिए यहाँ से यहाँ तक हो चुका है टू और यहाँ हो चुका है एक, यानी दो का स्क्वायर और एक का स्क्वायर, तो ये मुझे क्या मिल जाएगा, √5, √5 मिल जाएगा ना। सो ये मैंने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे मैंने तीर लेकर मैंने दिखा दिया, यहाँ, यहाँ तक दो इकाई और यहाँ पे जो है ये एक इकाई है। ओके, ये देखिए √5 मेरा बन चुका है। अब इसी √5 को जो है इस इस रेखा पे हमको, ये जो मेरा लाइन रेखा है इसे, इस पे हमें इसे गिराना है, ड्रॉप करना है। उसके लिए क्या करूँगा, चाप लूँगा अपने, अपने कंपास की सहायता से, चाप की नोक को यानी कंपास की नोक को यहाँ पे रखूँगा जो मेरा ओरिजिन था लाइन का। उसके बाद यहाँ से आपको यहाँ तक मेजर कर लेना है। ओके, यहाँ तक मेजर कर लेना है और आपको इसी को नीचे की तरफ ड्रॉप करना है। ओके, तो आइए मैं इसे नीचे की तरफ ड्रॉप कर दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पे जो लाइन पे गिरा है यहाँ पे यही आपका √5 रहेगा। ओके, तो आप यहाँ पे देखिए इसे यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये मेरा √5 होगा।
ओके, इसी √5 को हम number line पे गिराएंगे। ओके, जो कि यहाँ से यहाँ तक मेजर किए और हम चाप की सहायता से गिरा दिए। और ये जो फालतू लाइन आप इसे यहाँ से इरेज भी कर सकते हैं। ओके, सो फ्रेंड्स, इस तरह आप √5 को संख्या रेखा पे दर्शाएंगे। ऑलराइट, तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। ओके, थोड़ा सा मैं बता दूं, अगर आप चाहें तो इसके पैरेलल आप क्या करें, यहाँ पे एक लाइन भी आप यहाँ पे कर सकते हैं, ताकि इसी के अंदर मेरा √5 बना हुआ है। ओके, तो आप ये नहीं करेंगे तो भी आपका सही है। ऑलराइट, तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। और आप इसका नेमिंग करना चाहते हैं तो इसका नेमिंग भी कर दे ए बी सी। ओके, तो ये भी करना चाहते हैं तो आपकी मर्जी, हम यहाँ पे कर देते हैं ए बी और ये रहा मेरा सी। तो ये मेरा नेमिंग हो चुका है त्रिभुज का। ऑलराइट, सो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना रहने देते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करिएगा। So thank you for watching.